हाय हेलो नमस्ते welcome back to my channel Shri Mahakali daily updates. आज फ्रेंड्स नया एक और डिश के साथ मैं आपका सामने आई हूँ फ्रेंड्स। ये डिश है बहुत ही स्पेशल है, आप लोग कभी भी देखा नहीं होगा और कभी सोचा भी नहीं होगा ऐसे भी बनाता है क्या करके। और ये तो बहुत ही बेस्ट है। ये मेरी फ्रेंड परवीन है, नुसरत परवीन, मेरे विलेज में मतलब मेरे साथ टीचिंग करती थी और उसने मुझे बार बार वो टिफ़िन लाती थी तो मैं देखा था उसका, तो बहुत अच्छा लगा। तो ये डिश आप लोगों को मैं प्रेजेंट कर रही हूँ आज। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने दोड़का लिया है। दोड़का को अच्छी तरीके से मैंने इसको छिलका इसका निकाल के ले रहे हैं फ्रेंड्स। The best recipe है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत ही बेस्ट है। मैं तो बहुत पसंद से खाती थी जब भी मेरे फ्रेंड लाती तो फिर मम्मी को बोल के मम्मी से भी मैं बना के ये डिश खाती थी। तो आज आप लोगों के लिए मैं प्रेजेंट कर रहे हैं फ्रेंड्स। और जब भी अपना को कांदा महंगा होता है तभी ये डिश तो बहुत बेस्ट है सब लोगों के लिए बनाने को, क्योंकि अपना को श्रावण मास में तो फ्रेंड्स ऐसा इतना महंगा बन जाता है ना कांदा, अस्सी रुपये किलो, एक सौ बीस रुपये किलो। उस टाइम पे अपन कांदा का बिना कुछ कर नहीं सकते, एक का भुर्जी वगैरह लाइक वैसा। तो तभी ये बीस रुपये पाव, पंद्रह रुपये पाव मिलता है, तो तभी ये तो बहुत आसान पड़ेगा। तो बिना स्किप से प्लीज़ मेरा वीडियो आप लोग देख लीजिए फ्रेंड, आपको बहुत अच्छा मैसेज में मिल जाएगा और बहुत ही अच्छा से आपको एक नया डिश बन जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने अच्छी तरीके से दोड़का को, दोड़का का छिलका निकालने के बाद अच्छी तरीका मैंने इसको कट करके ले रहे फ्रेंड्स, छोटा छोटा बारीक बारीक, जैसा अपन कांदा भुर्जी में कैसे कट करते हैं ना उसी तरीका के मैंने इस दोड़का को अच्छी तरीके से कट करके ले रहे हैं फ्रेंड्स। अच्छे से धोया मैंने, दिख रहा है ना कितना फ्रेश है, कितना अच्छे से धो के लिया है। प्लीज़ आप लोग ये डिश को तो बहुत ही पसंद करेगा और बहुत सारे लोगों को पसंद आ जाएगा। कभी आप लोग कभी भी देखा नहीं होगा ये डिश। प्लीज़ मेरा वीडियो को देखो और जिनको पसंद आया आपका फ्रेंड्स को शेयर करो। और यूजेबल वीडियो है फ्रेंड्स, और किसी को भी, और अपना को इतना खर्चा भी नहीं है, पंद्रह रुपये पाव, बीस रुपये पाव सीजनेबल में जैसे है वैसे मिल जाते हैं। तो आप लोग कंपलसरी इस रेसिपी को आपका घर पे बना लो फ्रेंड्स, और बहुत ही एंजॉय करेगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। और जो फ्रेंड्स, जो बच्चे लोग तरकारियाँ नहीं खाते, वेजिटेबल नहीं खाते, तो ऐसा बना के देगा तो बच्चे को पता भी नहीं चलेगा, इजीली अच्छे से खा लेगा खा लेगा फ्रेंड्स। अभी देखिए यहाँ पर जैसे मैंने कट करके ले रहे हैं ना फ्रेंड्स, आप भी वैसे कट करके ले लो। और ये अपन वेजिटेबल ज़्यादा इनटेक करने में अपना बॉडी को बहुत ही हेल्पफुल होता है। मेरे घर पे तो फ्रेंड्स दाल तो हफ्ता में दो तीन बार भी नहीं बनती है, तरकारियाँ और बहुत सारे रसा बनते हैं। देखा फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने दो कांदा लिया बड़ा वाला और पाव किलो दोड़का लिया है और थोड़ा मिर्ची, थोड़ा कड़ी पत्ता और थोड़ा सा कूट के लिया हुआ लहसुन है और थोड़ा सा हरा धनिया लिया है फ्रेंड्स। इतना इंग्रेडिएंट्स है और अंडा। इसी रेसिपी को देखो फ्रेंड्स, अभी कितनी आसान से मैं बना के आप लोगों को दिखाऊँगी। यहाँ पर देखो फ्रेंड्स, अच्छी तरीके से मैंने सब कट करके लिया है वेजिटेबल। अभी मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है फ्रेंड्स फ्राई पैन में और थोड़ा सा जीरा ऐड किया और उस जीरा जैसे फ्राई हो गया, फिर मैंने कटा हुआ मिर्ची डाला, वो आंग पे गिरता है ना फ्रेंड्स, वो कि इसलिए मैंने ढक्कन रखती हूँ एवरी टाइम, आप लोगों को पता है। और कड़ी पत्ता भी मैंने उसमें शामिल किया है फ्रेंड्स। अभी देखो थोड़ा सा गैस कमी करके फिर मैं ढक्कन चेक करके ले रहे हैं, वापस ऊपर गिर रहा है क्या करके। अभी देखिए फ्रेंड्स, अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। यहाँ पर मैंने कूटा हुआ लहसुन डाला है, बहुत टेस्टी यम्मी बनते हैं फ्रेंड्स, एकदम डिफरेंट डिश है, प्लीज़ ट्राई करना भूलना मत। अभी मैंने बारीक चाप किया हुआ ऑनियन भी ऐड किया है यहाँ पर। उस ऑनियन को देखो फ्रेंड्स, सब एक साथ मैंने ऑनियन ऐड कर रहा हूँ और थोड़ा हल्का सा नमक ऐड करने का फ्रेंड्स, क्योंकि उसे ऑनियन अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन में जल्दी फ्राई हो जाता है। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर अच्छी तरीके से मैंने इसको मिक्स करके लिया है। देखा, थोड़ा सा अदरक लहसुन पेस्ट ऐड किया, ये तो ऑप्शनल है, अदरक लहसुन पेस्ट भुर्जी में ज़्यादा कोई ऐड नहीं करते। और देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने जीरा और मेथी दाने की थोड़ा सा पाउडर ऐड किया है। फिर अभी मैंने देखा फ्रेंड्स, ऐड किया ना जीरा और मेथी के दाने की पाउडर। अभी उसको मैंने मिक्स करके ले रहा है। ये जीरा और अदरक लहसुन पेस्ट ऐड करने से फ्रेंड्स शुगर और बीपी बहुत कंट्रोल होते हैं। अभी स्वादिष्ट अनुसार नमक भी ऐड किया है मैंने और हल्द भी ऐड किया है फ्रेंड्स, क्योंकि फ्रेंड्स मे मेथी के दाने में बहुत अच्छा प्रॉपर्टीज़ होते हैं, वैल्यूएबल मेडिसिन प्रॉपर्टीज़। तो आप लोग मेथी का दाने को, जीरे को आपका खाना में कितना इंक्लूड करेगा उतने the best होते हैं फ्रेंड्स। अभी देखो अपना मेन इंग्रेडिएंट है फ्रेंड्स धोड़का की पीसेस कटा हुआ, वो भी मैंने उसमें शामिल कर रहे हैं। बहुत टेस्टी होते हैं फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी होते हैं। हमारे साउथ में ये दोड़का के ना और एक डिश बनती है नमक दोड़का करके, वो तो कुछ भी नहीं रहते फ्रेंड्स उसमें, सिर्फ थोड़ा सा नमक डाल के बनाते हैं। सिर्फ दो मिनट की रेसिपी है, वो भी मैं शेयर करूँगी फ्रेंड्स एक दिन। आप लोग लगेगा अरे यार इसको ऐसा बनाता है क्या, इतना ईजी है क्या, दो मिनट में अपना सब्जी रेडी हो जाते हैं फ्रेंड्स। मैं वो भी आप लोगों को शेयर करूँगी। देखो फ्रेंड्स, इस दोड़का को मैंने अच्छे से मिक्स करके ले रही हूँ। फिर इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स थोड़ा सा आधा पकने तक रखने का, दो मिनट अगर अपन ढक्कन रख देगा ना फ्रेंड्स, अच्छे से उस वाफ होता है ना फ्रेंड्स, जो अपना कढ़ाई का जो वाफ होता है ना, उससे ही वो आधा पक जाती है। इतनी डेलिकेट होता है अपना दोड़का की सब्ज़ी और बहुत टेस्ट होता है और बहुत अच्छी भी है अपना सेहत के लिए फ्रेंड्स। वंस अपने टाइम तो मैं ये दोड़का का ऊपर का छिलका भी वेस्ट नहीं करती थी, उसका भी मैंने चटनी बनाती थी। पर एक ने बताया कि एक प्रोग्राम में मैंने देखी थी, उसका ऊपर का छिलका निकलने के बाद यूज़ नहीं करने का, वो आधा पॉइजन हो जाता है, तब से मैं नहीं करती हूँ फ्रेंड्स। देखा अभी पक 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 गए ना फ्रेंड्स अपना दोड़का तो अभी मैंने लाल मसाला ऐड किया, थोड़ा सा लाल मसाला दो स्पून ऐड किया, क्योंकि अपन इसमें अंडा शामिल कर रहे हैं तो नॉनवेज है तो हम लोग अच्छा से उसमें थोड़ा सा लाल मसाला ऐड करते हैं, क्योंकि पिक्का पिक्का नहीं खाते हैं हम लोग। तो देखा फ्रेंड्स, वाह कितना मस्त था अपना हो गया ना, ऐसे भी खा सकते हैं, ये भी वन ऑफ़ द डिश हो गया। लेकिन अभी देखो इसमें मैं एक अंडा डाला है, अभी देखो दूसरा अंडा भी डाल रहे मैंने, और ऐसा मैंने पाँच अंडा इसमें शामिल किया है फ्रेंड्स। पाँच अंडा के साथ मैंने भुर्जी बनाया, अच्छे से बहुत भुर्जी बनता है फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से बनता है। और सब लोग हमने पाँच लोग खाया, फिर भी हमको बचा था और बहुत ही टेस्टी था फ्रेंड्स, यम्मी यम्मी था। आप लोग भी प्लीज़ इस कुछ नया डिश को आप लोग बोलना मत फ्रेंड्स। हाँ, और बहुत ही टेस्टीदार है, आप लोग एक बार ट्राई करके मुझे मुझे फीडबैक देना प्लीज़। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने पाँच अंडा को शामिल किया। ये ऐड करने के समय में मैंने गैस को बारीक रखा है फ्रेंड्स। अभी अच्छी तरीके से इस अंडा को अच्छी तरीके से वेल एंड गुड मिक्स करके लेने का, और अंडा को जाड़ा जाड़ा होने का देने का नहीं है, इसको एकदम बारीक बारीक भुर्जी बनाना है अपना को, तो ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं रहना चाहिए। तो अच्छे से मिक्स करके लेने का, बिल्कुल रुकने का नहीं है फ्रेंड्स, तो नहीं तो फिर गाढ़ा गाढ़ा बन जाएगा। शामिल करते ही रहने का, इसको अच्छे से मिक्स करते ही रहने का, मिक्स करते ही रहने का। तो तभी अभी देखो मैंने थोड़ा सा गैस को बड़ा किया है फ्रेंड्स, क्यों अच्छा तरीके से अपना अंडा का जो उसके अंदर जो पानी है ना वो एवापोरेट होने के लिए। देखा फ्रेंड्स, वाह कितना मस्त स्वादिष्ट अनुसार भुर्जी अपना बन गया ना फ्रेंड्स। देखो ग्रीन ग्रीन येलो येलो बहुत अच्छे से कलरफुल लग रहे हैं ना फ्रेंड्स। अभी देखिए यहाँ पर बहुत ही टेस्ट डिश बन गया अपना। जिनको पसंद है वो लोग बना के मुझे फीडबैक देना भूलना मत फ्रेंड्स। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और विदाउट स्किप का मेरा वीडियो को फुल वीडियो वॉच करो फ्रेंड्स, और मेरे चैनल को सपोर्ट करो। और जो भी मेरा व्यूवर्स है फ्रेंड्स, जो मेरा डिशेस देखता है और मेरे को कमेंट करता है, thank you so much all of you and love you also my viewers. Please don't don't miss मेरे चैनल को मिस मत करना, वॉच करते ही रहना। Thank you so much watching for my video. Bye bye friends.